20 सितंबर सुबह 9 बजे Canada के विनीपेग सिटी की इस आलीशान कोठी के फ्लैट नंबर 230 में तीन हमलावर दाखिल होते हैं और सुखदोल सिंह उर्फ सुखा की गोली मारकर हत्या कर देते हैं। हमलावरों का मकसद मैसेज देना भी था, इस वजह से कोठी की दीवारों पर भी गोलियां चलाई गईं। आज तक को सूत्रों के हवाले से जानकारी मिली है कि इसी कोठी में इंडियाज का most wanted terrorist arsh dalla भी रहता था, जो कुछ दिन पहले ही इस फ्लैट से कहीं और मूव हो गया था। हमलावरों का मकसद arsh dalla की भी हत्या करना था। पंजाब से फरार होकर Canada में बैठे KHALISTANI आतंकी arsh dalla ने पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के साथ-साथ पाकिस्तान में मौजूद आतंकी संगठन लश्कर तोयबा के साथ भी हाथ मिला लिया है। इस बात का खुलासा दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल ने चार्जशीट के जरिए किया है। दरअसल जनवरी में दिल्ली में राजकुमार नाम के एक शख्स की गला रेत कर हत्या की गई थी। उस मामले में नौशाद और जगजीत को स्पेशल सेल ने गिरफ्तार किया था। दोनों ने पूछताछ में बताया था कि arsh dalla ने दोनों को टास्क दिया था कि आरएसएस लीडर, किसी धार्मिक नेता और पंजाब में शिवसेना के एक लीडर की हत्या करनी है। अपनी वफादारी साबित करने के लिए दोनों ने दिल्ली में राजकुमार की हत्या की और उसका वीडियो arsh dalla को भेजा था। arshdeep singh उर्फ arsh dalla पंजाब के मोगा का रहने वाला है। पहले वो एक गैंगस्टर था। पंजाब में उसके ऊपर 25 से ज्यादा मामले दर्ज हैं। साल 2020 के आसपास वो पंजाब से फरार होकर Canada में पहुंच गया। उसके बाद पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई और हरदीप निज्जर के साथ मिलकर लगातार पंजाब में टारगेट किलिंग की वारदातों को अंजाम देने लगा। उसकी करीबी पाकिस्तान में मौजूद KHALISTANI आतंकी हरविंदर सिंह रिंदा के साथ भी बताई जाती है।